हेलो अरिबडी कैसे आप सभी उम्मिद करूंगा अच्छे होगे तो आपके लिए एक न्यूज है और अच्छी न्यूज है जो भी HTAT 2022-23 की त्यारी कर रहा है तो भाई आपके लिए न्यूज ये है कि HTAT 2022 का एक्जाम होने वाड़ा है वो आपका होगा 12 से 13 नमबर 2022 को दो दिन पेपर होगा तिन्नो लेवले के लिए पेपर होगा PRT, TGT और PGT और उसके बाद जैसे ही आपका पेपर हो जाएगा उसके बाद 15 दिसंबर तक अपका रिजल्ट आजाएगा और आपका होगा सरफ फोर्म कभ निकलेंगे तो फोर्म आपके ये मानलो 15 सितंबर के बाद कभी भी निकल सकते हैं 20 दिन आपको टाइम दिया जाएगा फोर्म भरने के लिए पलस जैसे ही 15 दिसंबर के बाद आसपास उसका रिजल्ट आएगा स्टेट 2022 का तो उसके बाद आपके TGT और PGT की भरती भी हो जाएगी लेकिन PRT यानि कि JVT की भरती नहीं होगी क्योंकि JVT ओलड़ी सरकार के अरिया सरफ पलस है सकूल मर्ज हो रहे हैं तो अलड़ी सरकार अनुपात हो चेंज कर चुके जो पहले 24-25 होता था वो आज 30 है एक टीचर 30 बच्चे इसलिए सरफ पलस सले गए और जो भी इस चीज की त्यारी कर रहा है भाई अगर आपका एस्टेट की लिए नहीं है तो अपना पर दे देना बाकि अब एस्टेट की जो लिमिटेशन है वो आपको पता ही खतम करी दी सरकार ने और एस्टेट के सासा जो सीटेट है वो भी एलिजीवल हो गया हर जग है तो कंपेटिशन भी बढ़ जाएगा आगे आगे तो अपना भाई त्यारी करो और यहीं अपडेट आपके लिए थी और एक और अपडेट रहता हूं मैं बहुत जल्द हरियाना सीटी के लिए प्र से वो आपने लिए और बहुत नामात्र प्राइज में देखो उतना तो नहीं हो पाया जीज़ना पहले था लेकिन भुक का प्रिंट अगरे कोश्ट होता है तो नामात्र प्राइज में आपको प्रवाइड करोंगा और लगभग 30 से 40 या 50 सेट में आपको करोंगा तक आप डेल्ली का एक प्रक्टिस सेट कर सबो जब तक सीटी का पेपर होता है तब तक थैंक्यू जैहिन जाबराज जारेना आपको दिन सुभो धन्यवाद